आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक के बारे में अगर खुछ से नहीं हारे तो आपकी जीत निश्चित है देखो दोस्तों जिन्दगी में हार जीत तो चलती रहती है लेकिन अगर हम खुछ से हार गए तो जीत कहां से मिलेगी इसलिए खुछ से हारने का आपसन ही नहीं होना चाहिए हर कदम पर हर मुश्किल से लड़ते हुए हमें अपने आप पर भरोसा रखना चाहिए सबसे पहले तो हमें अपने सपनों को हमेशा याद रखना चाहिए सपने ही तो होते हैं जो हमें जीने का मक्षद देते हैं अगर हम सपनों से हार गए तू जीत कहां से मिलेगे So always keep your dreams alive and work towards them continuously दोस्तों लाइफ में ups and downs होते रहते हैं कभी-कभी हम fail हो जाते हैं कभी-कभी मुस्किल आते हैं लेकिन यह सब हमें strong बनाते हैं हर failure एक opportunity होती है सीखने के अगर हम हार मानने दे हैं तो हम सीखने का मौका भी खो देते हैं एक और important बात है self failure अपने आप पर विस्वास रखना बहुत ज़रूरी है हम लोगों के बीच में कितनी बार सुनते हैं तुम यह नहीं कर सकते या तुमसे नहीं हो पाएगा लेकिन हमें इन बातों पर धार नहीं देना चाहिए हमें अपने संभावनाओं पर विस्वास रखना चाहिए और खुद को प्रूव करते रहना चाहिए और याद रखना success overnight नहीं आती है एक successful person बढ़ने के लिए महनत और समय लगता है तो patience रखना बहुत जरूरी है अगर हम खुद से हार गए तो हमें patience खो देते हैं और अपने सपनों से दूर हो जाते हैं तो दोस्तों अगर खुद से नहीं हारे तो आपकी जीत निश्चित हैं ये एक मंत्रा है जो हमें motivate करता है, inspire करता है इस मंत्रा को अपने जिंदगी का हिस्ता बनाए अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे like करें, share करें और मेरी चैनल को subscribe करें और हाँ, comment में ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी देखते रहें मेरा चैनल जहां आपको मिलती रहेगी motivation, inspiration की डोस धन्यवाग और मिलते हैं अगली वीडियो में